Hello students, how are you? I think आपने जब इस वीडियो का थंबनेल देखा होगा तो आपके दिमाग में ज़रूर uh, ये एक सवाल आया होगा कि यार ये Orientation Program के बारे में इतना हाइप क्यों क्रिएट किया जा रहा है। देखो मैं आपको एक बात बताऊं, Orientation Program जो होता है ना, हम जब कहीं भी एडमिशन लेते हैं तो वो फर्स्ट एक ऐसा इंटरेक्शन होता है जिससे आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज होती है। आज का वीडियो Orientation Program के बारे में है। आपको क्यों ये Orientation Program जो आज 23 दिसंबर को 3 बजे होगा ऑनलाइन, du sol का जो New Batch है, जिन्होंने 2022-2023 में एडमिशन लिया है, उनके लिए प्रोग्राम होने वाला है। आपको ये प्रोग्राम क्यों अटेंड करना चाहिए? 5 ऐसे रीज़न बताऊंगा जिसकी वजह से आपको ये प्रोग्राम ज़रूर ज़रूर अटेंड करना चाहिए। वो रीज़न क्या है उसके बारे में बात करने वाले हैं, और पांचवा रीज़न बहुत खास होगा, उसको बहुत ध्यान से समझिएगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल का नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर देना और टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपके पास अवेलेबल है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं ऐसे कौन से 5 कारण हैं जिनकी वजह से आपको आज का Orientation Program जो कि 3 बजे होगा वो अटेंड करना चाहिए। ठीक है, अभी आपके दिमाग में सवाल होगा यार अटेंड करने से कुछ होगा तो है नहीं, बेकार है, क्या फ़ायदा अटेंड करने का। बट मैं आपको जो रीज़न बताने वाला हूँ ना, आप उससे कन्विंस हो जाएंगे कि हाँ यार मुझे ये Orientation Program ज़रूर अटेंड करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ की बात करते हैं यार, आखिर ये Orientation Program ऑनलाइन होगा, है ना। तो सबसे पहली बात होगी ऑनलाइन होगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको कोई एफर्ट्स डालने की ज़रूरत नहीं है, रजाई में बैठो आराम से और ये Orientation Program अटेंड करो। आप कहीं जॉब भी करते हैं तो अपने ऑफिस में भी आप Orientation Program अटेंड, क्योंकि ऑनलाइन है, आप कर सकते हैं। ठीक है, और ये Orientation Program मैं आपको बता दूं, या तो आप माइक्रोसॉफ्ट टीम के थ्रू वो ऐप आपको डाउनलोड करनी है अपने फ़ोन पे, अपने लैपटॉप के ऊपर, जहां भी आप ज्वाइन करेंगे उसके थ्रू, या आप DU SOL official YouTube channel है वहां जाकर भी आप ये SOL का जो ये Orientation Program है आप ऑनलाइन अटेंड कर सकते हैं। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी चीज़, जब आप ये ऑनलाइन Orientation Program आज दोपहर को 3 बजे अटेंड करेंगे ना, तो आपको रीजनल जो study सेंटर्स हैं हमारे साउथ वेस्ट ईस्ट और नॉर्थ में, चारों study सेंटर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। अब आप जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप सब अलग-अलग रीजनल सेंटर से बिलोंग करेंगे डेफिनेटली, अलग-अलग एरिया के हिसाब से, तो आपको उन रीजनल सेंटर्स के बारे में जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये था आपका दूसरा पॉइंट। ठीक है, अब बात करते हैं अपने तीसरे पॉइंट की, स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज। देखो, अब आप कोर्स कर रहे हो, आप कुछ भी करते हो तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं डेफिनेटली आती हैं, तो आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए कि मुझे कहां पर जाना है, मुझे किससे बात करनी है, मुझे किसको मेल करना है। उन सब के बारे में, स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज के बारे में आज के Orientation Program में आपको बताया जाने वाला है, which is very very important. आप सबको उसके बारे में पता होना चाहिए, नहीं तो आपको पता ही नहीं होता कि मुझे कहाँ जाना है, किससे बात करनी है। आप इधर उधर भटकते रहते हैं, इधर उधर इंटरनेट पे सर्च करते हैं। तो जब ये Orientation Program आज आप अटेंड करेंगे तो आपको सपोर्ट करने के लिए क्या-क्या सर्विसेज du sol ने प्रोवाइड करी हैं, उन सब के बारे में आपको नॉलेज हो जाएगी।
चौथी चीज़ की अगर हम बात करें, एसओएल काम कैसे करता है, जानना बहुत ज़रूरी है ना। एसओएल काम कैसे करता है, कौन-कौन से टीचर्स हैं, किस-किस सब्जेक्ट्स के लिए किस-किस को अपॉइंट किया गया है, क्या टीचर क्वालिफाइड हैं, क्योंकि एसओएल में जब एडमिशन लेते हैं या लेने वाले होते हैं ना, तो बड़े सारे डाउट्स होते हैं, यार कैसे पढ़ाई होगी, प्रोफेसर जो होंगे वो अच्छे भी होंगे कि नहीं होंगे। तो आपको आपके डिफरेंट सब्जेक्ट्स के प्रोफेसर से भी मिलने का मौका मिलेगा और ये भी आप सीख पाएंगे कि एसओएल का वर्किंग स्टाइल कैसा है, एसओएल कैसे काम करता है। अब बात करते हैं पांचवा और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, सब बड़े ध्यान से इस पॉइंट को समझिएगा। देखो, आप सब शायद जानते होंगे ugcf के बारे में। अब कुछ बच्चे सो, सोच रहे होंगे ugcf क्या होता है। अच्छा, अभी वीडियो पॉज करो और ना कमेंट करो अगर आपको पता है ugcf के बारे में, यस या नो, नो लिख के बताओ अभी कि आप जानते हो ugcf के बारे में। चलिए मैं बताता हूं, ugcf का मतलब है अंडर ग्रेजुएट करिकुलम फ्रेमवर्क 2022 की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, ugcf 2022। अब ये जो ugcf है ना, ये अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स के लिए है और इसमें क्या है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से इसको डिजाइन किया गया है। आज जब आप Orientation Program अटेंड करेंगे तो आपको ugcf के अंदर नई एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से ना बहुत सारे सवालों के जवाब मिलने वाले हैं कि आपने जो कोर्स में एडमिशन लिया है, मल्टीपल एग्जिट के कैसे ऑप्शंस हैं, आप कोर्स बीच में अगर छोड़ देंगे एक साल के बाद, दो साल के बाद, तो क्या होगा। आप एक साल बाद कोर्स छोड़ने के बाद आपको लगता है कि नहीं यार मुझे दोबारा कंटिन्यू करना चाहिए, तो कैसे री एंट्री होगी उसकी, ठीक है। आपका इंटर्नशिप सेमेस्टर थर्ड में भी हो सकता है, तो वो कैसे होगा। ऑनर्स अगर आपको करनी है with research, honours with research करना चाहते हैं तो कैसे होगा। ऐसे बहुत सारे सवालों का जवाब आज आपको ugcf करिकुलम फ्रेमवर्क के हिसाब से मिलने वाला है इस Orientation Program के अंदर। आप सोचो यार क्यों नहीं अटेंड करना चाहिए, ऑनलाइन ही तो है। Must attend this orientation program. बहुत सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे आपको आज। मैंने तो सिर्फ पांच ही बेनिफिट बताए हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स हो सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीजें, देखो जानकारी से बढ़िया कोई चीज नहीं है, आपको नॉलेज बढ़ानी चाहिए अपनी। तो जितना अच्छे से जितना पॉसिबल हो आप उतना Orientation Program जरूर आज अटेंड करें। It will enhance your knowledge, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आप, आपको इस Orientation Program के अंदर। तो मेरे हिसाब से कोई रीजन नहीं है आप ये Orientation Program आज ना अटेंड कर रहे हैं, अनलेस एंड अनटिल कोई इमरजेंसी ना हो। और फिर ऑनलाइन ही तो है यार, घर बैठ के आराम से अटेंड करो खाते पीते हुए, क्या दिक्कत है, है ना। तो आज आप लोग ज़रूर अटेंड करेंगे ऑनलाइन ये वाला programme, online orientation program. Comment में अभी लिख के बताओ कि हाँ जी मैं अटेंड करूंगा आज का प्रोग्राम, या मैं अटेंड करूंगी आज का ये प्रोग्राम ज़रूर, ठीक है। तो अ, ऑनलाइन Orientation Program में हम लोग मिलेंगे तीन बजे। मैं भी देखूंगा उसको बैठकर कि क्या-क्या उसमें बताया जा रहा है, आप लोगों की क्या-क्या फ़ायदे की चीज़ें हैं, सो that मैं आपको अकॉर्डिंगली गाइड कर पाऊँ, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही है। तीन बजे Orientation Program अटेंड करना मत भूलिएगा। मुलाकात हमारी होगी फिर से एक अगले वीडियो में, तब तक take care and, uh, Vijay Gupta signing off. Thank you.